सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के सुविचार से। समय के पास इतना समय नहीं है कि आपको फिर से समय दे सके, इसलिए आप जो करना चाहते हैं वो आज ही शुरू करें। जिसने भी खुद को खर्च किया है, दुनिया ने उसी को गूगल पर सर्च किया है। सोच का ही फर्क होता है, वरना समस्याएं आपको कमजोर नहीं बल्कि मजबूत बनाने आती है। Aaj Ka Panchang 17 दिसंबर 2022 दिन शनिवार, पौष मास के कृष्ण पक्ष की नौवीं तिथि रात्रि 3:41 तक रहेगी। इसके उपरांत दशमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तर फाल्गुनी नामक नक्षत्र सुबह 9:18 तक रहेगी। इसके उपरांत हस्त नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह 9:38 से 10:57 तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह 11:54 से 12:36 तक रहेगा। आज चंद्रमा कन्या राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य धनु राशि पर रहेंगे। धनु राशि 17 दिसंबर 2022 दिन शनिवार। आज के दिन आपका भाग्य आपके साथ है। आज आप ऐसा भी कुछ कर सकते हैं जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी ना हो। आपके सभी प्रयासों में भाग्य आपका साथ देगा। आपको पता है कि मेहनत से ही सफलता मिलती है। अभी तक आपका भाग्य आपके साथ नहीं था, लेकिन आज आप अपने समर्पण की बदौलत कुछ भी हासिल कर पाएंगे। आज घर में कुछ नवीनीकरण व साज सज्जा को लेकर कुछ योजनाएं बनेगी। कोई भी काम करने से पहले उस पर बजट जरूर बनाएं तो आर्थिक दिक्कतों से बच जाएंगी। बच्चों से संबंधित किसी समस्या का समाधान निकलने से राहत मिलेगी। अपनी समस्याओं के साथ अन्य लोगों की समस्याओं को भी समझने की कोशिश करें, तभी एक दूसरे के विवादों को दूर करना आसान हो सकता है। नौकरी में किसी भी प्रकार का बड़ा बदलाव करने की कोशिश अभी ना करें। काम की जगह के लोगों के साथ के संबंध ना बिगड़े, इस बात का ध्यान रखना होगा। रिलेशनशिप में स्थिरता होने से जीवन के अन्य पहलुओं पर ध्यान दिया जाएगा। बदन दर्द या बदन पर सूजन भी हो सकती है, ध्यान रखें। सावधानियां। किसी भी अपरिचित व्यक्ति से वार्तालाप अथवा कोई डील करते समय निगरानी अवश्य रखें, क्योंकि चोरी होने या किसी तरह के नुकसान होने की संभावना लग रही है। किसी नज़दीकी रिश्तेदार से कहासुनी होने से मन में चिंता बनी रहेगी।
बात करते हैं लव लाइफ की। इस समय यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने संबंध को निष्पक्ष होकर जांचें। क्या आप इसे अगले स्तर पर ले जाने वाले हैं? इस समय आपको अपने पार्टनर की बजाय अपनी भावनाओं पर ध्यान देना चाहिए और उस उलझन को दूर कर लेना चाहिए जो आपको सामान्य रूप से कई बार महसूस होती है। अब आपको फैसला कर लेना चाहिए कि आप अपने संबंध को किस दिशा में ले जाना चाहते हैं। बात करते हैं करियर की। अच्छा, आपको अप्रत्याशित रूप से खोया धन मिल सकता है, जिससे आसानी से आप सभी वित्तीय प्रतिबद्धताओं को पूरा कर पाएंगे। यह आपकी वर्तमान वित्तीय स्थिति को काफी राहत प्रदान करने वाला होगा। हालांकि इस धन को बहुत बुद्धिमानी से खर्च करना होगा, क्योंकि हो सकता है कि आपका ये धन खत्म या कम हो जाए, लेकिन आपके दायित्व का निर्वहन पूरा ना हो पाए। आपको बचत के रूप में कुछ राशि रखनी चाहिए ताकि जरूरत पड़ने पर वह कुछ काम आ सके। कार्यस्थल पर अत्यधिक कार्यभार की वजह से दिन भर व्यस्तता बनी रहेगी। कर्मचारियों से काम लेते वक्त पूरा ध्यान रखें, जरा सी लापरवाही से नुकसान हो सकता है। किसी सहयोगी का नकारात्मक रवैया भी परेशान करेगा। शांतिपूर्ण तरीके से समस्याओं को हल करें। बात करते हैं सेहत की। आपको आज यह महसूस होगा कि सेहत का स्वस्थ शरीर की बजाय मन से अधिक है। आपको यह महसूस होगा कि सेहत का संबंध शरीर की बजाय मन से अधिक है। आप इसे समझने के बाद अपनी चिंता तथा तनाव से छुटकारा पाने की दिशा में पहला कदम उठाएंगे और इससे न केवल आपका स्वास्थ्य बल्कि प्रवृत्ति में भी सुधार होगा। कोई प्रेरणादायक टेप सुनिए या आरामदायक मसाज की योजना बनाएं। त्वचा संबंधित छोटी समस्याएं जैसे मुहासे आदि आपको परेशान कर सकती हैं, ध्यान रखें। आज का उपाय, आज आप पीपल के पेड़ पर जल अर्पित करें, शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।